अगर आपको बुनाई का शौक़ है और आप नई नई डिज़ाइन बनाने की शौकीन हैं तो फिर ये वीडियो आपके बहुत ही काम की है। चलिए देखते हैं।
Hello friends, देखिए पिछली video में हमने ये अलग तरह का गला बनाना सीखा था और मैंने आपको बताया था कि मैं डंगरी के लिए सेट बना रही हूँ। तो डंगरी के सेट बनाने के लिए हम जब भी इस तरह का टॉप वगैरह बनाते हैं तो हमें शोल्डर पे से डंगरी की जो पट्टी है वो गिरने लगती है। तो जैसे रेडीमेड क्लॉथ्स में ये इससे पट्टी बनी होती है, स्ट्रिप बनी होती है। आज की इस वीडियो में हम ये पट्टी कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बताती हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। बहुत आसान है, अगर आप इसे देख रहे हैं तो जो हमेशा बुनाई करती हैं वो तो आराम से पहचान जाएंगी किस तरह से बना है, लेकिन फिर भी आप इसे ज़रूर देखें। हो सकता है कोई चीज़ ऐसी हो जो आप नहीं जानते हो और मैं आपको इस वीडियो में बताऊं। तो चलिए इसे बनाना सीखते हैं। देखिए इसमें हमने एक तरफ के शोल्डर में जब ये हाफ रहता है, जब इसमें बाजू आपने नहीं लगाई है तभी की बात मैं कर रही हूँ, तो आपके पास जो शोल्डर के जो फंदे होते हैं उसी फंदे से उठा के आपको ये बनाना होता है। तो बाजू लगाने के पहले इसे हम बना लें तो ये सिलाई में आ जाएंगे, तो ये ऊपर से ऑड नहीं लगेंगे। तो देखिए कैसे उठाना है। देखिए दूसरी साइड का जो है, यहाँ देखिए ये मैंने उल्टी तरह से उल्टा उल्टा बुन के ये फंदे उठाए हुए हैं। और अगर आपका सीधी बुनाई का मान लीजिए इस तरह से फंदे आते हैं तो भी आप इस तरह से देखिए ये इस तरह से ऐसे फंदे उठा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से फंदे आप शोल्डर में उठा सकते हैं। अब चूंकि मैंने ये उल्टा बुना है तो यहाँ पे फंदे उठाना आसान है। देखिए यहाँ से इस तरह से वन, पांच फंदे उठाने आपको, two, three, four and five. ये देखिए पांच फंदे हमने उठाए हैं। अब क्या करना है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप उल्टा उल्टा बुनाई करती हैं या फिर सीधा सीधा बुनाई करती हैं। मैंने यहाँ पे उल्टा उल्टा बुनाई कर रखी है। देखिए इस तरह से हम इसे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पांच फंदे हमने बुन लिए। फिर यहाँ से टर्न हो जाएंगे। आप चाहें तो सीधा उल्टा, चाहे जैसे भी बुनाई करना चाहें, डिज़ाइन डालना चाहें, कुछ भी आप बनाना चाहें तो बना सकती हैं। देखिए इस तरह से टाइट करके रखेंगे। ये एक, पाँच, ये इसी तरह से आपको बुनना है। ये ऊन आपको टाइट रखना है। इधर से हम इसमें अब गांठ लगा देंगे। गांठ आपको पहले ही रो में लगा देना था, चलिए हम इस रो में लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से वन, टू और ये थ्री, थ्री के बाद ये हम यहाँ पे नॉट लगा देंगे इसको। देखिए फिर हम यहाँ से टर्न हो जाएंगे। तो इसी तरह से ये उल्टा उल्टा बुन के आपको ये जितनी लंबी, जितना चौड़ा आपका शोल्डर है, या तो आप चाहें तो छोटा बनाइए यहीं पे जोड़ दीजिए, या फिर यहाँ तक ले आइए, यहाँ तक की लंबाई तक का। तो इसको हम बना के पहले कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये मैंने टोटल अट्ठाईस रोज़ बुनी है और देखिए यहाँ तक शोल्डर्स तक आ गया है। और हमें ये रॉन्ग साइड है क्योंकि ऊपर से ऐसे लगाएंगे तो राइट साइड है, तो रॉन्ग साइड से हमें इसे बंद करना है। तो बंद कैसे करेंगे फंदों को, देखिए पहला फंदा तो आपको ऐसे उल्टा बुन लेना है, फिर इसे वापस से सिलाई में लेंगे, फिर दो फंदों का हम एक करेंगे, फिर इसे लेंगे इस तरह से दो फंदों का एक करेंगे, फिर दो फंदों का एक करेंगे, फिर ये ये देखिए अब जो लास्ट में फंदा है इसमें से हम थोड़ा सा ऊन निकाल के बाहर कट कर देंगे। ये देखिए ये ऊन को हमने कट कर दिया, इतना बड़ा लिया है सिलने के लिए। अब इसमें हम सुई को पिरो लेते हैं। अब इसे आपको इस तरह से रखना है शोल्डर पे, देखिए इस तरह शोल्डर पे रखना है और एकदम बीचों बीच में इस तरह से इसकी सिलाई करनी है। वैसे हम जब बाजू सिलेंगे तो ये जो पोर्शन है ये हमारा बाजू के अंदर हाइड हो जाएगा। इसे तो इस तरह से बढ़ा के इसे हम इस तरह से सिल लेंगे और सिलने के बाद यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे और ये जो धागा रहेगा उसे हम बंद कर देंगे इस तरह से। तो देखिए ये हमारी पट्टी तैयार हो गई। अब जब डंगरी बच्चों को पहनाएंगे तो उसकी जो डोरी है वो इसके अंदर से आप रखेंगे ताकि वो गिरे ना। और ये देखिए ये जो ये जो धागा आपको दिख रहा है तो इसके लिए परेशान ना हो, जब हम बाजू सिलेंगे तो बाजू की सिलाई करते वक्त ये जो पोर्शन है वो बाजू के अंदर आ जाएगा, तो ये बाहर से दिखेगा नहीं। तो देख सकते हैं ना कितनी आसान टिप है ना। तो अगली बार जब भी आप डंगरी के ऊपर का शर्ट, टी शर्ट या टॉप बनाएं तो इस तरह की पट्टी उसके शोल्डर्स में ज़रूर लगाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना नहीं भूलिएगा कि आपको ये पैटर्न बताने का, ये knitting tips कैसा लगा। Thanks for watching, bye bye.